रहे हैं थर्टीन दिसंबर। तो जो ड्राइंग सीट आती है वो कितनी बड़ी ड्राइंग सीट होती है और उसमें क्या क्या आपको करना होता है, यानी कि जैसे कि आप थंबनेल पे देख पाएँगे तो उसमें दिया हुआ है कैसे एंट्री करें, क्या क्या चीज़ें हमें आपको भरनी होती हैं इसमें एंट्री में और क्या बिल्कुल भी नहीं करनी है और क्या आपकी ड्राइंग शीट होती है और उसको कैसे हम डिवाइड करें, फ्री हैंड स्केच को कैसे ड्रॉ करें, आइसोमेट्रिक या ऑर्थोग्राफिक व्यू आता है उसको कैसे ड्रॉ करें। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे ये जो ड्राइंग शीट होती है वो इस तरीके से हमने एक मॉडल पेपर इसको सेट किया हुआ है, बनाया है। जिस तरीके से आपकी ड्राइंग शीट आती है उसी तरीके से मैंने इसको यहाँ पे पूरी तरीके से इसको बनाया है। तो यहाँ पे देखेंगे ये सारी इसमें एंट्री भरनी होती है आपकी, ये ड्राइंग शीट है और ये देखिए इतनी बड़ी ड्राइंग शीट रहती है आपकी और इसमें जो आपको क्या-क्या भरना होता है तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे और स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को हम आपको समझाते चलेंगे। तो गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। तेरह तारीख को कई बार बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे एंट्री गलत कर देते हैं, रोल नंबर गलत भर देते हैं, चीज़ों को एंट्री गलत कर देते हैं, तो वहाँ पे बच्चे फेल हो जाते हैं और ऐसी स्थिति में फिर बाद में पछतावा हो जाता है कि भाई हमने तो बहुत अच्छी ड्राइंग बनाई थी और अब मेरा ये रिजल्ट फेल का क्यों आया। तो ऐसी कंडीशन में यही कारण होता है, या तो रोल नंबर गलत भरेंगे आप या फिर आपकी जो फेल होने का एक कारण कारण बनता है सबसे बड़ा। तो देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है, सबसे पहले देखेंगे जनपद अधिकारी या फिर प्रधानाचार्य राजकीय आईटीआई व मोहर। तो इस वाले एरिए में आपकी जो आपकी यदि आपकी आईटीआई गवर्नमेंट आईटीआई है या जो आपकी प्राइवेट आईटीआई, तो यहाँ पे आपकी आ, सरकारी आईटीआई या राजकीय आईटीआई की स्टैंप लगेगी, मोहर लगेगी, जिसमें आपका नोडल अधिकारी या प्रिंसिपल के इस यहाँ पे परीक्षा संस्था का नाम, यानी जो संस्था है जहाँ से आपने आईटीआई की है या संस्था का नाम, तो वो आपको लिखना है जिस संस्था से आप आईटीआई कर रहे हैं, आप अपनी जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, जो सीटी सीटी यानी क्राफ्टमैन ट्रेनिंग कर रहे हैं, वो आपकी यहाँ संस्थान का नाम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो भी आपकी आईटीआई हो, जीओबीटी हो, राजकीय आईटीआई हो, तो जो भी आईटीआई हो उसका आपको क्या करना है, नाम। ये फॉर्मेट हमने आगे बना रखा है, तैयार कर रखा है। दूसरा, जहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हो तो वो भी आपका यहीं सेम टू सेम नाम आएगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट, आगे हम बात प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की अगर आ, आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपका उत्तर प्रदेश होगा, अगर किसी स्टेट अदर स्टेट से हैं तो आपका अदर स्टेट होगा। तो मैं यहाँ पे उत्तर परीक्षा का नाम होगा अखिल भारतीय, यहाँ पे देखो अखिल भारतीय परीक्षा होगी जाएगा और यहाँ पे आपका वर्ष डाला जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ये सारी चीज़ें एंट्री करनी है। फिर यहाँ पे आ जाता है परीक्षा केंद्र का नाम, क्या आ जाएगा, जहाँ पे आपका परीक्षा केंद्र है। यदि आपका स्वकेंद्र है यानी आपका सेल्फ सेंटर है, आपके संस्थान में है, तो आप अपने उसी संस्थान का नाम डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आगे हम सारी चीज़ें दिखाने वाले हैं। आगे देखें यहाँ पे ड्राइंग शीट का जो क्रमांक होता है वो डला होगा और यहाँ पे हस्ताक्षर केंद्र अधीक्षक एवं मोहर, यहाँ पे आपके जो परीक्षा सेंटर केंद्र है उसकी आपकी यहाँ पे क्या स्टैंप लग जाएगी या फिर उसका मोहर या सिग्नेचर होंगे। फिर आपका अनुक्रमांक अंकों में आता है, जैसे जीरो जीरो करके जो भी आपका रोल नंबर है वन नाइन या जो भी आपका नंबर है वो आपका पूरा यहाँ पे फिल करना है। एक कॉलम में एक नंबर आपको लिखना है, जैसे कि ये कॉलम बने हुए हैं, इन सब में एक एक नंबर आपको लिखना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अंकों में लिखना है, देन इसके बाद यहाँ पे अनुक्रमांक शब्दों में लिखना है। जैसे आपका लिखा है जीरो जीरो है ना, जीरो जीरो शुरू में आता है सभी रोल नंबर में, तो यहाँ पे जीरो लिखेंगे। क्या लिखेंगे? जीरो, ठीक है, इस तरीके से। तो पूरा आपको रोल नंबर इसमें zero zero nine one nine eight nine इस तरीके से पूरा आपको इसमें लास्ट तक यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। तो ये था आपका रोल नंबर। फिर आपकी ट्रेड यानी जो आपकी व्यवसाय क्या है, तो आपका जो व्यवसाय ट्रेड इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, mechanic diesel, welder, electronics mechanic या आपका वायरमैन या फिर आपका जो भी आपकी ट्रेड है वो आप अपनी यहाँ पे ट्रेड का नाम डालेंगे। फिर आप जिस कक्ष संख्या में बैठे हो या जहाँ परीक्षा दे रहे हो उस परीक्षा का जो कक्ष संख्या है वो आपको डालनी है यहाँ पे इस वाले कॉलम में। फिर देखिए यहाँ पे आपको लिखा होगा दिनांक यानी डेट जिस दिन आपकी परीक्षा होगी, तो कितनी तेरह दिसंबर को परीक्षा है तो तेरह दिसंबर यहाँ पे डेट डालेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका कक्ष निरीक्षक हैं या इन्विजिलेटर जो हैं वहाँ पे आपके जिनकी ड्यूटी है तो उनके यहाँ पे साइन होंगे, तो ठीक है। तो ये कुछ आपकी इम्पोर्टेंट। अब हमें कैसे कैसे भरना है तो देखिए मैंने यहाँ पे तैयार कर रखा है, मैंने यहाँ पे किसी का एडिटिंग करके यहाँ पे सारी चीज़ें दी हुई हैं। देखो स्टूडेंट का नाम आ गया यहाँ पे, देन आपकी आईटीआई का नाम आ गया, जो आपकी जहाँ पे आपका परीक्षा केंद्र का नाम है वो आ गया है आपका, और आपका दिसंबर में परीक्षा हो रही तो दिसंबर 2021 लिखा जाएगा आपका, ठीक है। रोल नंबर आपने देखा यहाँ पे ये लिखा हुआ है, और इसको कैसे कैसे लिखा है जीरो जीरो वन नाइन इस तरीके से आपको पूरा लास्ट तक पूरा फिल करना है, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे, और इसके बाद आपकी डेट आ गई है आपकी, और यहाँ पे कक्ष संख्या आ जाएगी, और इसके बाद यहाँ पे ये डेट आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पूरी तरीके से इसको कम्प्लीटली अच्छे अच्छे साफ साफ अक्षरों में इसको, और कोशिश ये करो कि कैपिटल लेटर में लिखो, है ना, बेहतरीन रहेगा कैपिटल कैपिटल लेटर में लिखें। रनिंग में क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें बच्चों की राइटिंग अच्छी नहीं होती तो वो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे तरीके से इसको फिल करेंगे। तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो रही होंगी। और आगे की बात करें तो यहाँ आगे होता है, और दूसरे क्वेश्चन में भी आपको दो करने होते हैं, और तीसरे क्वेश्चन में आपका आइसोमेट्रिक या ऑर्थोग्राफिक व्यू होता है। तो इसको कैसे डिवाइड करें वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए हमने इस तरीके से डिवाइड किया हुआ है। अब मान लीजिए ये हमने यहाँ पे पहला क्वेश्चन ले लिया है, तो पहले क्वेश्चन में आप आइसोमेट्रिक या ऑर्थोग्राफिक इस तरीके से बनाएंगे, और देखिए इस तरीके से इसको पूरा एक कवर कर लेंगे, ग्राउंड बना लेंगे, मतलब जिसको हम कह सकते हैं कि एक ग्राफ सा बना लेंगे इस तरीके से।
इसको हम डिवाइडेड करेंगे पूरी ड्राइंग शीट को और फिर हम देखेंगे कि ये आपका टॉप फ्रंट एंड साइड आपका बनेगा। तो इस तरीके से आप क्वाड्रेंट बना करके इस तरह को अच्छे तरीके से क्लिक करें। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो आपका जैसे चार फ्री हैंड स्केच हैं तो आपको इस तरीके से ब्लॉक बनाना है, कॉलम बनाना है और इसमें क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर सॉरी तीन, चार, पाँच या जो भी क्वेश्चन आए आपको उस तरीके से अपने डिवाइड कर लें इसको एक पेज को जो आपकी ड्राइंग शीट है और उस ड्राइंग शीट को बढ़िया तरीके से कवर कर मतलब कॉलम में बना करके और एक एक क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से आप लिखेंगे। जैसे यहाँ पे मान लीजिए हैमर आ गया, क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है कि आप बॉल पिन हैमर इसको ड्रॉ करना है, क्या करना है, तो बॉल पिन हैमर दोस्तों ड्रॉ करना है आपको। जैसे मान लीजिए ये हमने बॉल पिन हैमर ड्रॉ कर लिया, ठीक है। यहाँ पे आपकी फाइल आ जाती है, तो यहाँ पे थोड़ा सा बन नहीं पा रहा है क्योंकि जगह बहुत कम है, तो ये हमारी फाइल आ गई या कुछ और आ जाता है। तो इस तरीके से आपको बहुत अच्छे से ड्रॉ करना है, बहुत बेहतरीन तरीके से ड्रॉ करना है। तो ये थी आपकी ड्राइंग से संबंधित डिटेल्स, कैसे आपको अपनी जो ड्राइंग शीट है उसको कैसे आप फिल करेंगे और उसको हम कैसे डिवाइड करेंगे क्वेश्चंस जब हम पूरे कंप्लीट करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग कंप्लीट करेंगे तो बेहतर आपके मार्क्स मिलने वाले हैं। ये आपकी बिल्कुल सही मतलब आपको एक दिशा निर्देश है और आप किसी भी तरीके को कोई गलती ना करें। तो यहाँ पे देखेंगे आपको नाम, आईटीआई का नाम, यानी जिस संस्थान से आप आईटीआई कर रहे हैं, फिर आपका परीक्षा केंद्र, यदि सेल्फ सेंटर तो अपना सेल्फ सेंटर, और यहाँ पे अखिल भारतीय व्यावसायिक परीक्षा दिसंबर 2021 लिखेंगे, रोल नंबर अंकों में, और देन उसके बाद आपको लिखना है शब्दों में, और फिर आपका व्यवसाय जो है आपकी वो व्यवसाय में जो आपकी ट्रेड है वो लिखनी है, इलेक्ट्रीशियन फिटर जो भी आपकी ट्रेड है, कक्ष संख्या लिखनी है और डेट डालनी है। तो इतनी आपको एंट्री करनी है। यदि आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और एक दो बार इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, छोटा सा वीडियो है, आपकी काफ़ी जानकारी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो सभी लोगों के साथ शेयर करें इस जानकारी को, क्योंकि सभी बच्चे जो है मिस्टेक करके आते हैं एंट्री करने में। तो इसी तरीके की एक वीडियो हम लेकर के आएंगे प्रैक्टिकल की, और उसमें किस तरीके से आपको प्रैक्टिकल लिखना होता है वो चीज़ें सारी हम कम्प्लीटली बताएंगे आपको। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, और यदि अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें और अपने साथियों के साथ शेयर करें, और जो लोग चैनल पे आज पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।